Hello students, welcome back. आज हम लोग बात करेंगे demand and shifts in demand के बारे में। तो सबसे पहले समझेंगे डिज़ायर और demand के बीच में क्या अंतर आता है। Suppose you desire to have a laptop but you do not have enough money to pay for it. ठीक है, तो डिज़ायर का मतलब क्या होता है, कुछ भी आपने सोचा कि आपको ये ख़रीदना है, ठीक है, आपके पास पैसे हो चाहे ना हो, ठीक है, अगर पैसे हैं तो वो डिज़ायर जो होता है वो डिज़ायर फिर आ, नहीं रहेगा, ठीक है, वो बन जाता है आपका demand. लेकिन डिज़ायर क्या होता है कि आपने केवल सोचा कि हमें ये ख़रीदना है, ठीक है, आपके पास पैसे नहीं हैं और आप विलिंग भी नहीं कर रहे हो, मतलब आपके अंदर विलिंगनेस भी नहीं है उस चीज़ को ख़रीदने के लिए, तो वो आपका डिज़ायर है। लेकिन जब कोई भी चीज़ आप ख़रीदना चाहते भी हो और आपके पास पैसे भी हैं, दोनों चीज़ साथ में है, मतलब विलिंगनेस भी आ रही है और साथ ही साथ आप के पास पैसे भी हैं उस चीज़ को ख़रीदने के लिए, ठीक है, तो उसको हम demand कहेंगे। तो बहुत ही क्लियर सा डिफरेंस है कि आपने कुछ सोचा कि मुझे एक बी एम डब्ल्यू कार ख़रीदनी है, ठीक है, और आपने ऐसे ही बोल दिया, तो ये डिज़ायर हो गया। लेकिन आपने, आपके पास पैसे हैं और आप जा रहे हैं ख़रीदने, ठीक है, और तो उस समय आप कोई भी कार ख़रीदने जा रहे हैं तो आप उस कार के बारे में demand कर रहे हैं। मतलब demand का मतलब क्या होता है, जब आपके पास विलिंगनेस हो, आपकी इच्छा हो उस चीज़ को ख़रीदने की, प्लस आपके पास पैसे भी हों, ठीक है, तभी उसको हम demand कहते हैं। आइए देखते हैं क्या लिखा है इसमें। Then this desire will remain wishful thing thinking, it will all not be treated as a demand in the economics as desire become only when you have enough money to buy the laptop. देखिए यहाँ पे भी यही बता रहे हैं कि अगर आप कोई भी चीज़ केवल डिज़ायर कर रहे हैं तो वो आपके लिए विशफुल थिंग हो जाएगी कि आपने उसकी विश की बस, ठीक है। और इकोनॉमिक्स में उसको demand नहीं कहते हैं, इकोनॉमिक्स में इस चीज़ को केवल डिज़ायर कहते हैं कि आपने सोचा और आपके पास पैसे नहीं है ख़रीदने के लिए। When the desire is backed with the willingness and ability to pay for a goods or services, then it's become demand for goods and services. तो यहाँ क्या बता रहा है, जब कोई भी डिज़ायर जो होती है उसके पीछे विलिंगनेस और आ जाती है और प्लस आप एबिलिटी आप, आपके अंदर पे करने की वो क्षमता होती है कि हाँ आप, आप पे भी करना चाहते हैं और पैसे भी आपके पास हैं, तो उस कंडीशन पे उस पर्टिकुलर डिज़ायर को हम demand कह सकते हैं, मतलब उस गुड्स और सर्विसेज का वो demand है। कॉन्सेप्ट क्लियर है demand and desire and demand का। अब आते हैं नेक्स्ट, मीनिंग ऑफ demand. अब demand क्या होता है, अलग से इकोनॉमिक्स में demand के अलग डेफिनेशंस हैं, क्या है देखते हैं। कॉन्सेप्ट वही है जो भी हम लोग ने सीखा है। Demand वीस, demand means the quantity of a commodity that consumer wish to purchase in the market in a given period of a time at a given price. तो demand का मतलब होता है कोई एक कंज्यूमर जो कुछ खरीदना चाहता है, एक मार्केट में उस पर्टिकुलर समय, मतलब given period of time at a given period of price में। जैसे कि आप मार्केट में गए, ठीक है, और आपको मान लेते हैं एक मोबाइल फ़ोन ख़रीदना है, ठीक है, तो आपने मोबाइल फ़ोन का प्राइस पूछा तो उसने बोला कि ये टेन थाउजेंड रुपीज़ का मोबाइल फ़ोन है, ठीक है। तो अब आज आपने उससे टेन थाउजेंड का पूछा, ठीक है, दूसरे दिन आप गए तो उसने कहा ये अब टेन थाउजेंड वन हंड्रेड का हो गया, ठीक है। तो अगर प्राइजेस चेंज हो रही हैं, वैसे बहुत सारे कमोडिटीज़ होती हैं जिसके प्राइजेस चेंज होते रहते हैं, ठीक है, जैसे वेजिटेबल है, आज आपको कोई रेट मिलेगा, कल कोई रेट मिलेगा, गोल्ड है, आज आपको कोई रेट मिलेगा, कल कोई रेट मिलेगा, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे ये पॉइंट दिया गया है in a given period of time, ठीक है, मतलब आप तुरंत उस पर्टिकुलर समय पे जितना आप पैसा पे करने को रेडी होते हो, ठीक है, और उस उस पर्टिकुलर समय पे जितना पैसा पे करने के लिए रेडी होते हो वही आपका डिमांड होता है, ठीक है। तो इस कॉन्सेप्ट को क्लियर रखिएगा। तो यहाँ पे ये चीज़ आपको लिखनी पड़ेगी, wish to purchase in the market in a given period of time and a given price. तो गिवन पीरियड ऑफ टाइम मतलब उस पर्टिकुलर समय आप वो पैसा देने के लिए रेडी थे, ठीक है, और उसके बाद उस पर्टिकुलर प्राइस पे आप तैयार थे, ठीक है। जैसे अब मान लीजिए आपको कोई भी चीज़ की बहुत ज़रूरत है, ठीक है, मान लीजिए मेडिसिन का एग्जांपल ले लेते हैं, तो कोई मेडिसिन की एम आर पी हंड्रेड रुपीज़ है, अब उस कंडीशन पे वो आपको वन हंड्रेड टेन का दे रहा है, लेकिन आपको ज़रूरत है तो आप ख़रीद रहे हो वन हंड्रेड टेन का भी, तो उस पर्टिकुलर समय पे वो एक सौ दस रुपये जो आप दे रहे हो, आप जो एक सौ दस रुपये का ख़रीदने को तैयार हो गए वो आपके लिए डिमांड है, ठीक है। लेकिन आप, आप, अब आप बीमार नहीं हो, आप सही हो गए हो, ठीक है, अब वो एम आर पी हंड्रेड है लेकिन वो नाइन्टी रुपीज़ का दे रहा है, लेकिन आपको उस दवाई की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। तो अब पैसे भी आपके पास हैं लेकिन विलिंगनेस ही नहीं है, ठीक है। तो उस पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम के लिए, उस पर्टिकुलर प्राइस के लिए डिमांड ज़ीरो है, ठीक है। तो इस पॉइंट को एग्जाम में ज़रूर लिखिएगा, in a given period of time and at a given price, ठीक है। क्योंकि डिमांड तो आप समझ गए कि हाँ डिमांड तो ये होता है कि जब प्राइस उस पर्टिकुलर चीज़ को ख़रीदने की विलिंगनेस हो, प्लस हमारे पास पैसे हों, तो ये दो पॉइंट तो आप लिखेंगे ही लिखेंगे, प्लस आप ये पॉइंट ज़रूर ऐड करेंगे in a given period of time and a given period of price, तभी आपकी जो डेफिनेशन है वो कंप्लीट होगी, तभी आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं फैक्टर अफेक्टिंग डिमांड। कौन कौन से फैक्टर्स होते हैं जो हमारे डिमांड को अफेक्ट करते हैं? तो प्राइस ऑफ अ कमोडिटी, तो अब देखिए यहाँ पे क्या है कि बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो हमारे डिमांड को इफेक्ट करते हैं। देखिए अब अगर आप मार्केट में जाओगे, कोई भी आप गुड्स देखो, ठीक है, जैसे अब अब मार्केट में आप गए, आपने देखा एक टी शर्ट की शॉप है, आप वहाँ पे टी शर्ट ख़रीदने गए, तो टी शर्ट की शॉप पे बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे फैक्टर्स अफेक्ट करेंगे कि आप उसको ख़रीदोगे कि नहीं ख़रीदोगे। पहला तो आपका टेस्ट, कि जो चीज़ आपको पसंद है वैसा टी शर्ट वहाँ मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है।
दूसरा उसका प्राइस, क्या वो दुकानदार बहुत ज़्यादा प्राइस चार्ज कर रहा है, तब आप नहीं खरीदोगे, ठीक है। तीसरा फैशन, क्या उस टी शर्ट का फैशन है मार्केट में, तभी आप ख़रीदना पसंद करोगे। तो हर एक गुड्स के पीछे अलग-अलग उसके फैक्टर्स होते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे कई फैक्टर्स, आठ नौ फैक्टर्स के बारे में बात करेंगे। तो कुछ गुड्स में वो फैक्टर्स काम करते हैं, कुछ नहीं काम करते हैं, ठीक है। लेकिन हम जब फैक्टर अफेक्टिंग Demand में हम सारे फैक्टर्स पढ़ते हैं, ठीक है। तो आप ये नहीं कह सकते आपने नौ फैक्टर पढ़े हैं तो नौ फैक्टर एक ही गुड्स पे लागू होंगे, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है। फैक्टर्स का मतलब ये सारे गुड्स के फैक्टर हम एक साथ पढ़ते हैं, क्या-क्या चीज़ें Demand को इफेक्ट करती हैं, ठीक है। जैसे अभी हमने मेडिसिन का एग्जांपल लिया, मेडिसिन का Demand कब इफेक्ट होता है? जब आप बीमार हो तब इफेक्ट करेगा भाई। जब बीमार हो तो किसी भी प्राइस में मेडिसिन ले लोगे, सही हो जाओगे तो फ्री में भी ना खरीदने जाओ, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं जो अलग-अलग, अ, फैक्टर्स होते हैं जो आपके Demand को इफेक्ट करते हैं, ठीक है। तो इसका कॉन्सेप्ट समझिए कि बोल क्या रहा है, ठीक है। तो पहला बोल रहा है प्राइस ऑफ अ कमोडिटी। तो सबसे पहला इनके हिसाब से प्राइस है, ठीक है। अब ऐसा नहीं खाली प्राइस ही इफेक्ट करता है, बहुत सारी चीज़ें हैं। पहला हम लोग प्राइस पढ़ रहे हैं। प्राइस में क्या है, it is a general experience that as a price of a commodity falls its greater quantity is purchase and when its price rises less quantity is purchases. तो ये एक बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट इसने बताया कि अगर आप कोई भी, अ, सामान बाज़ार में ख़रीदने जा रहे हो, आपको लगता है कि वो सामान सस्ता हो गया है, सामान जो आप खरीदो तो आप थोड़ी सी ज़्यादा क्वांटिटी ख़रीद लोगे, और आपको लगता है वो बहुत महंगा है तो आप थोड़ी सी कम खरीद लोगे, ठीक है। अक्सर आप सब्जी के बाज़ार में ऐसा होता ही है, ठीक है। आप सब्जी खरीदने गए, आपको लगा सब्जियाँ बहुत महंगी हैं तो आपने थोड़ा-थोड़ा सारी सब्जियाँ ले ली, और आपको लगा सब्जी सस्ती है तो आपने थोड़ी सी क्वांटिटी बढ़ा दी, ठीक है। तो ये प्राइस ऑफ अ कमोडिटी हो गया कि प्राइस ऑफ the commodity बहुत इंपॉर्टेंट होता है कोई भी गुड्स आप खरीदने जाते हो तब। प्राइस सस्ता होने की वजह से आप ज़्यादा खरीदते हो और प्राइस महंगा होने की वजह से आप कम खरीदते हो, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं change in consumer income. The effect of change in the consumer income will be definite, uh, uh, different from these two goods. अब देखिए इनकम भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता है जब आप कोई भी, अ, गुड्स खरीदने जाते हो, ठीक है। अब आपकी ज़्यादा इनकम है तो आप भाई, अ, आपकी परचेजिंग पावर ज़्यादा है तो आप उस थोड़ा सा गुड्स महंगा भी है तो आप ज़्यादा खरीद लोगे, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सी बात है कि अगर इनकम ज़्यादा है तो गुड्स ज़्यादा Demand करोगे, इनकम कम है तो अपना भाई जो ज़रूरत का सामान है वही लोगे, ज़्यादा पैसा इधर उधर नहीं खर्च करोगे। तो ये एक नॉर्मल चीज़ है। तो यहाँ पे अब दो तरीके के गुड्स के बारे में बताया जा रहा है, एक है नॉर्मल गुड्स, एक है इन्फीरियर गुड्स। नॉर्मल गुड्स क्या होता है? नॉर्मल गुड्स होता है जो हम लोग डेली कंज्यूम करते हैं, ठीक है, जैसे साबुन, तेल, शैम्पू हो गया, बिस्किट हो गया, ब्रेड हो गया, तो ये सब नॉर्मल गुड्स हो गए, ठीक है। तो इसके संग क्या होता है, नॉर्मल गुड्स में जब आप मार्केट में जाते हो, अगर वो आपको सस्ता, आपका इनकम ज़्यादा है तो आप उसको ज़्यादा परचेस करते हो, ठीक है। तो देखिए यहाँ क्या लिखा है, the goods whose demand increase with the rise in consumers income. जैसे एग्जांपल हम ले लेते हैं पहले आपका इनकम कम था तो आप जो खुला वाला जो बेसन आता था वो ख़रीदते थे, ठीक है। अब जब आपका इनकम बढ़ गया तो बेसन तो आप ख़रीदोगे ही, लेकिन अब आप करो हमको टाटा संपन्न का बेसन चाहिए, ठीक है। तो अब आप ब्रांडेड बेसन मांग रहे हो। पहले जो आप खुला बेसन खरीदते थे वो सेवेंटी रुपीज़ पर के जी था, अब जो आप ब्रांडेड खरीद रहे हो ये एक सौ दस रुपये पर के जी है, ठीक है। तो इनकम बढ़ने से क्या होता है, जो नॉर्मल गुड्स होता है उसका डिमांड बढ़ जाता है, ठीक है, और इनकम कम होने से नॉर्मल गुड्स का डिमांड कम हो जाता है। तो एग्जाम में कभी-कभी पूछ लेता है कि नॉर्मल गुड्स के कंडीशन पे इनकम का क्या इफेक्ट पड़ता है, तो आपको यही बताना रहेगा कि नॉर्मल गुड्स का जब हम बात करते हैं तो उस कंडीशन पे अगर आपकी इनकम बढ़ती है तो डिमांड बढ़ता है, और अगर आपकी इनकम घटती है तो डिमांड घटता है। उसके बाद आते हैं इन्फीरियर गुड्स। इन्फीरियर गुड्स क्या होते हैं? ये हमारे चीप क्वालिटी के गुड्स होते हैं, ठीक है, मतलब थोड़ी बेकार क्वालिटी के या फिर क-, हम कह सकते हैं थोड़ा सा कम अच्छा होता है, ठीक है। तो इन्फीरियर इसीलिए होता है ना, सुपीरियर फिर इन्फीरियर, तो सुपीरियर मतलब बहुत अच्छे क्वालिटी का, इन्फीरियर मतलब थोड़ा कम अच्छे क्वालिटी का। तो इन्फीरियर गुड्स का संग क्या होगा, आप दिमाग लगाओ कि कोई भी गुड्स आप खरीदने जा रहे हो, अगर आपके पास पैसे की प्रॉब्लम है तो आप इन्फीरियर गुड्स ही खरीदोगे, ठीक है, सस्ता गुड्स खरीदना चाहोगे, आप ज़्यादा ब्रांडेड ब्रांडेड नहीं करोगे। तो इन्फीरियर गुड्स, अ, क्या अगर कंडीशन देखा जाए तो इनकम जब बढ़ती है तो आदमी इन्फीरियर गुड्स कम खरीदता है, ठीक है ना, या फिर ख़रीदना ही छोड़ देता है, आप ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी सामान मांगोगे। तो इन्फीरियर गुड्स के संग क्या होता है, the goods whose demand decreases with the rise in the consumers income. तो यहाँ क्या बता रहा है, इन्फीरियर गुड्स एक ऐसा गुड्स होता है कि जब आपकी इनकम बढ़ने लगती है तो ऑटोमेटिक आप उसको कम डिमांड करने लगते हो, आप चले जाते हो सुपीरियर की तरफ, ठीक है। और जब आपकी इनकम घटती है तो आप क्या करते हो, इन्फीरियर गुड्स खरीदते हो। तो बहुत ही सिंपल सा एग्जाम्पल है दोनों नॉर्मल और इन्फीरियर गुड्स का, ठीक है। तो अब आते हैं next, change in the price of related goods. Here the demand of the goods change with the change in the price of the related goods. This affect the demands on the nature of related goods. अब यहाँ पे क्या है कि आपका जो, अ, डिमांड है वो दूसरे गुड्स के वजह से आपका डिमांड बढ़ रहा है, घट रहा है, ठीक है ना। मतलब आपके प्राइस से कुछ नहीं मतलब है, आप जैसे हो वैसे ही हो, लेकिन दूसरे गुड्स में चेंज हो रहा है तो आपके गुड्स में चेंज हो जा रहा है। तो उसका एग्जाम्पल लेते हैं सब्सटीट्यूट गुड्स का। सब्सटीट्यूट गुड्स क्या होते हैं, एक जैसे, अ, दिखने वाले, एक जैसे लगने वाले गुड्स को हम सब्सटीट्यूट गुड्स कहते हैं, ठीक है। तो ज़्यादातर हम लोग एग्जाम्पल टी कॉफ़ी का ही लेते हैं। तो टी कॉफ़ी में अगर देखा जाए तो भाई, अ, जो टी पीता है कॉफ़ी भी पीता है, ठीक है, तो उसको ज़्यादा लेते हैं। फिर पेप्सी हो गया, कोका कोला हो गया, उसका एग्जाम्पल भी आप ले सकते हैं, ठीक है। या फिर बिस्लेरी का एक बॉटल हो गया, एक एक्वाफिना का बॉटल हो गया, दोनों में ही पानी भरा हुआ है, ठीक है। तो अब देखिए ये, ये किस तरीके से आपके डिमांड को इफेक्ट करता है। अब जैसे हम एग्जांपल ले लेते हैं बिस्लेरी और एक्वाफिना का, ठीक है। बिस्लेरी एक बड़ा ब्रांड है, एक्वाफिना भी एक बड़ा ब्रांड है, ठीक है, दोनों वही वाटर सेल करते हैं, ठीक है।
तो आप सोचिए अगर एक्वाफिना है उसने अपना प्राइस बढ़ा दिया, एक्वाफिना बीस रुपये लीटर मिलता था, ट्वेंटी रुपीज़ का एक लीटर बॉटल, अब उसने क्या किया, ट्वेंटी फाइव रुपीज़ कर दिया। तो अब आप सोचिए बिस्लेरी का डिमांड क्या होगा। सिंपल सी बात है, बिस्लेरी ट्वेंटी रुपीज़ पर लीटर मिल रहा है तो ऑटोमेटिक बिस्लेरी की डिमांड बढ़ जाएगी। ठीक है, अब एक्वाफिना ने क्या किया, अपना ट्वेंटी फाइव से प्राइस घटा के कर दिया एटीन रुपीज़ या फिर फिफ्टीन रुपीज़। तो अब क्या होगा, बिस्लेरी जो ट्वेंटी का ही बिक रहा है, अब लोग बिस्लेरी कम खरीदेंगे, लोग एक्वाफिना खरीदेंगे। तो कॉन्सेप्ट यहाँ पे ये है कि वो जो क्वांटिटी है, वो जो बिस्लेरी है वो कुछ नहीं कर रहा है, बिस्लेरी अपना बीस रुपये का ही बेच रहा है, लेकिन एक्वाफिना की वजह से कस्टमर इधर उधर हो रहे हैं। ठीक है, एक्वाफिना ने दाम बढ़ा दिया तो ऑटोमेटिक बिस्लेरी खूब ज़्यादा बिकने लगा। ठीक है, और इधर एक्वाफिना ने अपना दाम कम कर दिया तो बिस्लेरी कम बिकने लगा। ठीक है, तो इसको हम लोग बोलते हैं सब्स्टिट्यूट गुड्स। सब्स्टिट्यूट गुड्स में ऐसे ही होता है। ठीक है, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स आप देखोगे। ठीक है, तो सब्स्टिट्यूट गुड्स में बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं ऐसे जो कि आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ वो उसने कुछ नहीं किया, उसके दूसरे के वजह से वो घटने लगा। नेक्स्ट आते हैं कम्प्लीमेंट्री गुड्स। कम्प्लीमेंट्री गुड्स क्या होता है? When the goods are used together to satisfy a particular goods want through known as complementary goods. Car and petrol, if the price of a petrol increase then the demand of the car decrease. अब इसमें क्या बता रहा है कि कम्प्लीमेंट्री गुड्स वो गुड्स होते हैं जो एक दूसरे के बिना नहीं चल सकते। ठीक है, मतलब उनको एक दूसरे का साथ चाहिए तभी वो साथ में चलेंगे। तो जैसे यहाँ पे एग्जांपल हम लोगों ने लिया है कार और पेट्रोल का, तो सबसे परफेक्ट एग्जांपल बनता है कार पेट्रोल का। जैसे ही आप देखोगे मार्केट में पेट्रोल का दाम कम होता है तो लोग पेट्रोल वाली कारें खरीदना शुरू कर देते हैं। ठीक है, ऑटोमेटिक आप देखोगे हल्का सा जो कार का जो डिमांड है वो पेट्रोल वाला बढ़ जाएगा। लेकिन आप देखोगे मार्केट में अगर पेट्रोल का दाम बढ़ रहा है तो लोग थोड़ा सा पेट्रोल की गाड़ियाँ लेना कम पसंद करते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको, ये एग्जांपल आपका कम्प्लीमेंट्री गुड्स का हो गया। तो यहाँ पे होता क्या है कि आपके गुड्स का जो डिमांड होता है वो दूसरे गुड्स के वजह से चेंज होता है। बहुत इसको ध्यान से पढ़िएगा, एग्जाम में अक्सर ये सब्स्टिट्यूट और कम्प्लीमेंट्री गुड्स पढ़ाए जाते हैं। बाकी एग्जाम्पल मैंने आपको समझा दिया है, यही एग्जाम्पल आप एग्जाम में लिख सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं change in the taste, nature and the fashion. Because of the impact of the Western civilization, the demand of the dhoti kurta is decreasing and the demand of the pant shirt is increasing. तो यहाँ पे देखिए भाई क्या है, आपके टेस्ट का, नेचर का, फैशन की वजह से भी डिमांड बहुत ज़्यादा चेंज होता है। कभी-कभी क्या होता है कि सामान बहुत महंगा है लेकिन उसका फैशन चल रहा है तो हम उसके लिए हज़ारों रुपए पे करने के तैयार होते हैं, लेकिन सामान बहुत सस्ता है, उसका फैशन आउट हो गया तो हम उसके लिए दस रुपये भी नहीं खर्च करते। तो ऐसे भी बहुत सारे कस्टमर्स आपको मार्केट में मिलेंगे। तो यहाँ पे धोती कुर्ता का हमने एग्जांपल दिया है कि धोती कुर्ता का डिमांड काफ़ी कम हो गया है। क्यों? क्योंकि लोग वेस्टर्न स्टाइल से ज़्यादा सिविलाइज्ड होना चाहते हैं, सब वेस्टर्न दिखना चाहते हैं, तो लोग क्या करते हैं, पैंट शर्ट खरीदते हैं ज़्यादा, ठीक है। तो यहाँ पे अब लोगों के टेस्ट बदल रहे हैं तो लोग ये पसंद कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे ही कपड़े में बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स हैं, शूज़ में बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। मोबाइल में बहुत सारे एग्जाम्पल है। मोबाइल आप देखते हो, दो मोबाइल चार जी बी रैम वाला भी चल रहा है, छः जी बी रैम वाला भी चल रहा है, ठीक है। लेकिन अब उनको लगता है छः जी बी रैम वाला ज़्यादा अच्छा है तो वही खरीद लेते हैं। नहीं, कभी कभी आप देखोगे दो मोबाइल चार जी बी रैम का, एक इधर ए है मोबाइल, एक मोबाइल बी, ठीक है। लेकिन एक मोबाइल अभी बहुत ज़्यादा जो उनका फेवरेट एक्टर है वो टीवी में ऐड कर रहा है, तो मतलब उस मोबाइल का अब समय फैशन चल रहा है, तो अब वो लोग वही मोबाइल खरीदेंगे। तो ऐसा मार्केट में होता रहता है, कस्टमर्स हर तरीके के होते हैं, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें जो डिमांड को इफेक्ट करती हैं। अब नेक्स्ट आते हैं expectation of future change in price. The expectation of future rise in price, the demand also increases as a given price. इसमें क्या बता रहा है कि जब फ्यूचर में आप एक्सपेक्ट करते हो कि उस चीज़ की प्राइस बढ़ेगी, तब भी उसको आप महंगे प्राइस से भी खरीद लेते हो। जैसे एग्जांपल गोल्ड का ले लीजिए। अब गोल्ड आपको अभी मार्केट में मान लेते हैं, एग्जांपल ले रहे हैं कि फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ चल रहा है, ठीक है। तो अगर आपको लगता है कि ये आगे चल के सिक्सटी थाउजेंड हो जाएगा, तो आज के डेट में अगर उसका दाम बढ़ेगा भी तब भी आप कहोगे चलो भाई ख़रीद लेते हैं, फ्यूचर में तो सिक्सटी थाउजेंड हो जाएगा। तो ऐसे बहुत सारे गुड्स होते हैं जिसका आपका एक्सपेक्टेशन होता है कि फ्यूचर में हमें इसका प्राइस मिल जाएगा, तो आप किसी भी प्राइस पर उसको ख़रीदने को तैयार हो जाते हो। नेक्स्ट आते हैं change in the climate and season. For example during summer and summer the demand of the ice, fans, cotton, textile etcetera increases. तो यहाँ पे क्या बता रहा है कि change in the climate and season, climate और सीजन के वजह से भी बहुत सारी चीज़ों के डिमांड में चेंजेस आते हैं। जैसे गर्मी का मौसम शुरू हुआ तो फ़ैन की डिमांड आ गई, आइस की आइसक्रीम्स की डिमांड बढ़ गई, ठीक है, कॉटन कपड़े की डिमांड बढ़ गई, तो गर्मी में ये सब चीज़ों की डिमांड बढ़ जाती है। तो सीज़न की वजह से भी बहुत सारे चीज़ों के डिमांड्स इफेक्ट होते हैं। अब रेनी सीज़न में क्या होगा, रेनकोट का, अम्ब्रेला का डिमांड बढ़ जाएगा। तो अब इसमें प्राइस का कोई वहाँ पे हाथ नहीं है, यहाँ पे आपका जो हाथ है ये टोटल आपके सीज़न का हाथ है, ठीक है, सीज़न के वजह से डिमांड में चेंज आ रहा है। नेक्स्ट आते हैं population and the number of household. With the increase in the population और the number of the household, the demand for a goods also increase. अब लोगों के बढ़ने से, पॉपुलेशन बढ़ने से भी डिमांड कभी कभी बढ़ जाती है, ठीक है। जैसे अब इंडिया जैसा कंट्री है तो यहाँ पे क्या है कि आप कोई भी गुड्स लेके आओ तो एक बार लोग कंज्यूम ही करते हैं तभी गुड्स की डिमांड निकल जाती है, ठीक है, पहली बार में। क्यों? क्योंकि पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है ना, तो इसीलिए तो सारी कंपनीज इंडिया आना पसंद करती हैं, चाइना आना पसंद करती हैं, क्योंकि वहाँ पे एक बार में ही गुड्स सेल करके अच्छा मुनाफा कमा लेते हैं। बाद में लोगों को पसंद आए चाहे ना पसंद आए वो तो बात की बात है, पहले बार में ही लोग प्रॉफिट कमा लेते हैं। तो पॉपुलेशन और नंबर ऑफ हाउस होल्ड भी डिपेंड करता है कि अगर कहीं पे आप ऐसे जगह पे बेचने जा रहे हो जहाँ पे पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है तो एक बार में तो आपके गुड्स की डिमांड आ ही जाती है, ठीक है, तो इसके वजह से भी डिमांड बढ़ती है।
अब आते हैं distribution of income and wealth. If there is unequal distribution, those goods which are purchase by the rich people are in the greater demand. तो distribution of income and wealth की वजह से भी demand में चेंजेस आता है, ठीक है। अगर आप कोई भी प्रोडक्ट आप लेके आ रहे हो ऐसे लोकेशन में जहाँ पे रिच लोग रहते हैं, तो वो क्या करेंगे, आपका महंगा सामान रहेगा वो भी खरीद लेंगे, ठीक है। लेकिन अब आप ऐसा कोई प्रोडक्ट लेके आ रहे हो जहाँ पे रिच लोग नहीं हैं, तो फिर वहाँ नहीं बिकेगा। जैसे एग्जांपल ले लेते हैं, मर्सडीज़ का आपको शोरूम खोलना है, अब आप छोटे से गाँव में खोल दोगे तो कितना मर्सडीज़ बेच पाओगे, नहीं बेच पाओगे। लेकिन वही अगर मुंबई और दिल्ली में खोलोगे तो आप हमेशा बेचोगे, मर्सडीज़ आराम से बिकेगा। तो कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्या है कि, अ, इनकम और वेल्थ का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, उसके वजह से भी demand में चेंजेस आता है। अगर उस लेवल का प्रोडक्ट है और उस लेवल के लोग मिल जा रहे हैं तो मतलब आपका demand बढ़ना ही बढ़ना है। क्लियर है। अब आते हैं government policies. If the government increase the GST और the excise duty on the particular commodity, the demand comes down. तो अगर गवर्नमेंट कोई भी प्रोडक्ट पे बहुत ज़्यादा जीएसटी, बहुत ज़्यादा एक्साइज ड्यूटी लगा देती है, ठीक है, तो ऑटोमेटिक वो सामान महंगा हो जाता है, तो लोग उसको कम से कम कंज्यूम करते हैं। तो ये भी एक इफेक्ट है कि गवर्नमेंट, अगर गवर्नमेंट को लगता है कि कोई प्रोडक्ट हमको नहीं बेचना है तो गवर्नमेंट क्या करेगी, उस पर एक्साइज ड्यूटी और जीएसटी बढ़ा देगी। जैसे लग्जरी गुड्स होते हैं, गवर्नमेंट को पता है कि भाई जिसको लग्जरी वाली चीज़ें पसंद है वो खरीदेगा ही, तो गवर्नमेंट देखो अट्ठाईस अट्ठाईस परसेंट टैक्स लेती है, ठीक है। तो मतलब टैक्स बढ़ने की वजह से भी गुड्स के demand में चेंजेस आते हैं। अब आते हैं हम लोग फैक्टर demand फंक्शन। तो अब जितने भी हम लोगों ने फैक्टर्स पढ़े वो सारे फैक्टर्स को हमने फॉर्मूला के रूप में यहाँ पे लिख दिया है, इसी को demand फंक्शन कहते हैं। इसके अलावा demand फंक्शन ज़्यादा कुछ कठिन नहीं है। अब देखिए, functional relationship between the demands and the commodity and the factor influencing in the term of demand function. मतलब यहाँ पे जितनी चीज़ें demand को इफेक्ट करती हैं, जितने फैक्टर्स demand को इफेक्ट करते हैं, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। जैसे demand of a goods, X good, demand, price of X goods, फिर उसके बाद प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड, जितना भी अभी आपको मैंने पढ़ाया था वो सारा पॉइंट यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो अब ज़रूरी नहीं है कि आपको ये पी एक्स और वाई और पी आर ऐसे लिखना पड़े, आप कुछ भी यहाँ पे ए बी सी डी लिख सकते हो, लेकिन आपको यहाँ पे नीचे आपको यहाँ पे दिखाना पड़ेगा कि आप क्या लिखे हो। कोशिश ये करिए कि जो चीज़ यहाँ लिख रहे हैं उसका शुरू का डिजिट यहाँ पे हो, तो वो थोड़ा अच्छा लगता है, ठीक है। बाकी आप अगर इसको सेम याद कर लेते हैं तो इससे अच्छा कुछ नहीं है। तो demand फंक्शन क्या है, जितनी भी फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं demand को, वो चीज़ें इसमें लिखी होती हैं, इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, functional relationship between the demand for a commodity and factor influencing is term as demand function. Clear है? Thank you.